नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, अब से ठीक पाँच दिन पहले भारत ने एक बहुत बड़ा इतिहास रचा था और मैंने तभी, यानी अब से चार पाँच दिन पहले वीडियो बनाकर आपको उसके बारे में डिटेल से बताया भी था। लेकिन उस वीडियो में कुछ अजीब हुआ था। वो क्या, उसमें ज़्यादातर निगेटिव कमेंट बहुत ज़्यादा थे। ये कह रहे थे लोग कि जी भारत की जो ग्रोथ होनी थी बस हो चुकी है, अब कुछ नहीं होगा, ये तो भारत का पीक है, इससे ऊपर भारत जा ही नहीं सकता। हालांकि वो अलग बात है कि ये नेगेटिव कमेंट करने वाले लोग पचास फीसदी ही भारतीय थे, बाकी के जो पचास फीसदी थे ये हमारे पड़ोसी पाकिस्तान की तरफ से आए थे। और मैं उन्हीं लोगों से कहना चाहूंगा कि इससे पहले मैं वीडियो शुरू करूं, आप चश्मा लगाकर बैठ जाइए, मैं कुछ ऐसा दिखाने जा रहा हूं आपको कि जानकर हैरान रह जाएंगे। दरअसल आप सभी लोगों को तो पता ही है कि भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो पिछले हफ्ते ही इतिहास रच चुका है 604 अरब डॉलर पर पहुंचकर। इतना ही नहीं, भारत एक हफ्ता पहले रूस के साथ संयुक्त रूप से चौथे स्थान पर था, यानी दुनिया भर में जितने भी देश हैं उनका जितना भी खजाना है, विदेशी मुद्रा भंडार है, उसमें भारत चौथे नंबर पर है रूस के साथ संयुक्त रूप से। लेकिन पांच दिन भी नहीं हुए भारत ने इस रिकॉर्ड को भी चकनाचूर कर दिया है, पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया है। स्क्रीन पर देखिए, भारत का विदेशी मुद्रा भंडार पिछले छह दिनों के अंदर 608 अरब डॉलर पर पहुंच चुका है और अब भारत ने रूस को पीछे छोड़ दिया है। जी हाँ, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है भारत के लिए। अब चौथे स्थान पर भारत अकेला है, रूस पांचवें स्थान पर खिसक चुका है। और आपको याद होगा कि यही बात मैंने ठीक अब से पांच दिन पहले उसी वीडियो में कही थी कि जी भारत की जो ग्रोथ है ना, वो इस समय एक बिल्कुल अलग लेवल पर है, बिल्कुल फायरी तरीके से आगे बढ़ रही है। भारत की जो ग्रोथ है उसके अनुसार प्रति सालाना 200 अरब डॉलर बढ़ेंगे भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार में। चाहे आप वो वीडियो जाकर देख भी लो, यही मैंने कहा था। और लोगों ने कहा था कि जी नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, भारत की ग्रोथ नहीं बढ़ेगी। लेकिन अगर आप एक हफ्ते में चार अरब डॉलर बढ़ा है, अब एक साल में कितने हफ्ते होते हैं? बावन हफ्ते होते हैं। लेकिन अगर लीप ईयर हो तो तिरपन होते हैं, लेकिन हम बावन ही जोड़ते हैं, कम मानकर चलते हैं। अब बावन को अगर आप चार अरब डॉलर पर हफ्ते के हिसाब से जोड़कर चले तो कितना बैठता है? 208 अरब डॉलर सालाना। यानी कि जो मेरा एस्टिमेट था भारत उसे भी तोड़ चुका है, उससे भी आगे निकल चुका है। और इस हिसाब से भारत पूरी तरीके से 2022 के अंत तक हर हाल में एक ट्रिलियन डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार रखने वाला देश बन जाएगा। इतना ही नहीं, भारत के विदेशी मुद्रा भंडार के बारे में बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में जो मेजोरिटी चीज आपको मिलेगी वो मिलेगा यूएस डॉलर। भारत गोल्ड ज़्यादा क्यों नहीं रखता है? जैसे कि अमेरिका है, वो ज़्यादातर अपने विदेशी मुद्रा भंडार में गोल्ड रखता है।
फ्रांस की बात करें, वो ज़्यादा गोल्ड रखता है, तो भारत ऐसा क्यों नहीं करता है? तो देखिए, भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है उसमें जो गोल्ड का परसेंटेज है, अगर आप पिछले 10 सालों का ही निकाले तो लगातार बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में वो भी बढ़ रहा है, ऐसा नहीं कि वो बिल्कुल उतना ही लेवल पर है, वो भी तेजी से बढ़ रहा है। लेकिन डॉलर की रफ्तार गोल्ड से भी ज़्यादा है, क्योंकि दुनिया भर में लगभग अस्सी फीसदी व्यापार डॉलर में होता है। भारत किसी चीज़ को एक्सपोर्ट करता है, उसकी पेमेंट डॉलर में होती है। भारत की कोई कंपनी है जैसे कि टीसीएस, वो कोई भी अपनी सर्विसेज बेचती है दुनिया भर में, तो उसकी जो पेमेंट मिलती है उसे डॉलर में मिलती है। फिर वो डॉलर को भारत सरकार को देकर भारत सरकार से रुपये में पेमेंट ले लेती है। इतना ही नहीं, जो दुनिया भर के इन्वेस्टर हैं, जैसे कि अमेरिका का या यूरोप के जिनके पास ज़्यादा पैसा है, ये कहीं भी इन्वेस्ट करते हैं तो ये डॉलर में ही इन्वेस्ट करते हैं। हालांकि भारत फिर भी अपने विदेशी मुद्रा भंडार को लगातार डाइवर्सिफाई कर रहा है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा एसेट जोड़ रहा है ताकि एक चीज़ पर ज़्यादा निर्भर ना हुआ जा सके। लेकिन जो सबसे खराब चीज़ यहाँ पर हो रही है वो है यूरोप के लिए, क्योंकि यूरोप का एक भी देश विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत के आसपास भी नहीं है। इतना ही नहीं, अगर आप जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटेन का भी तीनों का विदेशी मुद्रा भंडार जोड़ ले तब भी वो भारत से काफी पीछे रहेंगे। भारत की इस उपलब्धि पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.